दोस्तों bpsc tre 2.0 यानी bihar shikshak bharti से रिलेटेड यहाँ पर आप सभी के लिए बड़ी अपडेट है। दूसरे चरण में एक लाख कम आवेदन आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। कुल कितने जो है टोटल आवेदन हुए हैं, सिक्स टू एट की बात कर लें या फिर पीआरटी की बात कर लें या फिर जो नाइन टू टेंथ या फिर इलेवन टू ट्वेल्थ की बात कर लें। साथ ही साथ बिहार में जो आरक्षण मामला है वो कोर्ट में पहुंच चुका है, उससे रिलेटेड हम लोग पूरी जानकारी लेंगे। नियोजित शिक्षकों से रिलेटेड बाहर के जो नवनियुक्त शिक्षकों को तीस तक योगदान करने का मौका दिया गया है, उससे रिलेटेड तो आप सब लास्ट तक बने रहिएगा वीडियो के। नए हो चैनल पे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। स्क्रीन पर आज का ये आर्टिकल आप लोग देख पा रहे होंगे, दूसरे चरण में एक लाख कम आवेदन। यहाँ पे एक बार इसके बारे में हम लोग पूरी जानकारी ले, ले लेते हैं। शिक्षक नियुक्ति के दूसरे चरण में करीब एक लाख कम अभ्यर्थियों ने आवेदन किया। दूसरे चरण के लिए पंजीयन से आवेदन तक की तिथि समाप्त हो गई है। परीक्षा में शामिल होने के लिए सात लाख बत्तीस हजार सात सौ अठहत्तर अभ्यर्थियों ने आवेदन भरा है। वहीं पहले चरण में आठ लाख छब्बीस हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। तो आप देख सकते हैं कितनी भारी मात्रा में जो है ये आवेदन हुआ है। अगर इससे पहले आप देखेंगे तो वही जो है देख सकते हैं पहले चरण में आठ लाख छब्बीस हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और इस बार जो है प्राथमिक में करीब दस हजार पदों के लिए एक लाख दस हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है, जबकि पहले चरण में सबसे अधिक करीब साढ़े छह लाख आवेदन प्राथमिक विद्यालयों के लिए प्राप्त हुआ था। इस बार मध्य के लिए अधिक आवेदन आए हैं और यहाँ पे देख सकते हैं इसमें पदों की संख्या लगभग बत्तीस हजार है सिक्स टू एट के लिए। इस बार इसमें डीएलएड और बीएड वाले दोनों को मौका दिया गया है। इस वजह से आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों की सबसे बड़ी जो भीड़ है वो सिक्स टू एट में है, इस क्योंकि इसमें जो बीएड और डीएलएड वाले हैं दोनों ने अप्लाई किया है। अगर एक से पाँच में पीआरटी में देखो तो उसमें जो है सिर्फ डीएलएड वाले ही अप्लाई कर सकते हैं और नाइन टू ट्वेल्थ का है उसमें भी जो अभ्यर्थी बीएड किए होंगे वही लोग अप्लाई करेंगे। तो साढ़े तीन लाख के करीब आवेदन मध्य के लिए प्राप्त हुए हैं। वही माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के लिए करीब पौने तीन लाख के करीब आवेदन प्राप्त हुए हैं। इस बार सबसे अधिक सीटें उच्च माध्यमिक में है, करीब सत्तावन हजार पदों के लिए अलग अलग विषय के लिए अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। वहीं माध्यमिक पच्चीस हजार पदों के लिए परीक्षा होगी एक से, यहाँ पे देख सकते हैं, वहीं माध्यमिक पच्चीस हजार पदों के लिए परीक्षा होगी एक से दो दिसंबर के बीच admit card जारी कर दिया जाएगा। admit card के बारे में भी दिया गया है कि आपका जो admit card है वो एक से दो दिसंबर के बीच जारी कर दिया जाएगा। आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया कि परीक्षा के समय अभ्यर्थियों को बताए गए नियम के अनुसार ही क्रमांक भरना होगा। यहाँ पे देख सकते हैं तिरासी परसेंट जो है नियोजित शिक्षक माध्यमिक में हुए चयनित, सत्रह परसेंट प्राथमिक शिक्षक बने योगदान तीस तक जो है अट्ठाईस हजार आठ सौ नियोजित शिक्षक हुए हैं चयनित। तो इससे रिलेटेड आप पूरी जानकारी यहाँ पे देख सकते हैं। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित शिक्षकों में अट्ठाईस हजार आठ सौ ऐसे हैं जो पूर्व से अपनी सेवा नियोजित शिक्षक के रूप में दे रहे हैं। इनमें करीब तिरासी परसेंट नियोजित शिक्षक माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों के लिए चयनित हुए हैं।
वहीं मात्र पाँच हज़ार अर्थात करीब सत्रह परसेंट नियोजित शिक्षक प्राथमिक स्कूलों के लिए चयनित हुए हैं। विभाग ने साफ किया है कि नियोजित शिक्षक अपनी इच्छा से पूर्व के स्कूल में भी बने रह सकते हैं अथवा नई जगह पर योगदान कर सकते हैं। इस तरह देखें तो नियोजित शिक्षक नई जगह पर योगदान देंगे तो उनके पूर्व के स्कूल में वह पद खाली हो जाएंगे। नई जगह पर योगदान देने से कितने स्कूलों में पद खाली हो गए, इसकी सही जानकारी 30 नवंबर के बाद हो सकेगी। विभाग ने नियोजित शिक्षकों को मौका दिया है कि वह 30 नवंबर तक नई जगह पर योगदान दे सकते हैं। विभागीय पदाधिकारी बताते हैं कि नई जगह पर नियोजित शिक्षकों के योगदान देने से जो पद खाली होंगे उन्हें भरे जाने को लेकर बाद में निर्णय लिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं इससे रिलेटेड पूरी जानकारी यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सूबे के स्कूलों से हटाए जाएंगे अतिथि शिक्षक, ये भी जो है वहीं की न्यूज़ है। यहाँ पे देख सकते हैं बाहर के नवनियुक्त शिक्षकों को 30 तक यो-, आ, योगदान करने का जो है मौका दिया गया है। इससे रिलेटेड अगर आपको पूरी जानकारी चाहिए तो आप जो है पूरी न्यूज़ को यहाँ पे पढ़ सकते हैं। दूसरा यहाँ पे दोस्तों आरक्षण से रिलेटेड जो, आ, मामला जो है अब कोर्ट में पहुंच चुका है। बिहार में आरक्षण का दायरा पैंसठ प्रतिशत तक बढ़ाने के खिलाफ हाईकोर्ट में पीआईएल दायर हो चुका है। याचिका में कहा यह संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है। तो आप देख सकते हैं ये भी मामला कोर्ट में जा चुका है। इससे रिलेटेड दोस्तों आप जो है सिक्स टू एट का आपको एग्जाम देना हो, चाहे आप बिहार के हो या फिर अदर स्टेट के हो, सभी जानकारी आपको जो है टाइम पर मिलती रहेगी। बाकी जो इससे रिलेटेड आपका जो कुछ भी कहना होगा, आपका डाउट होगा, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए आप Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.